Welcome to our YouTube channel the real investment. आज Stock Market में देखा जाए तो लगभग सभी ऑटो सेक्टर के स्टॉक में हमें तेज़ी बनती हुई देखने को मिली, लेकिन इन सभी ऑटो सेक्टर में से आज मैं तीन स्टॉक आपको बताऊंगी जिनमें से कोई एक स्टॉक आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा कर देगा और इसके अंदर आपको अपना फ्यूचर बनते हुए देखने को मिलेगा। तो कौन है वो सिकंदर, आप जान लेंगे। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी अशोक लेलैंड इस स्टॉक के बारे में आपको। अशोक लेलैंड में देख सकते हैं आप, आपको सिक्स टू सेवन परसेंटेज की तेज़ी बनते हुए देखने को मिली। स्टॉक का परफॉर्मेंस देख सकते हैं आप किस लेवल तक का देखने को मिल रहा है। स्टॉक में वर्टेलिटी के साथ यानी कि अप डाउन छोटे मोटे आते हुए स्टॉक अपर लेवल पर हमें जाते हुए देखने को मिला। स्टॉक में सेवन टू एट पॉइंट्स की हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिली। कोई भी स्टॉक के बारे में जब भी आप डिसीजन लेते हैं तब आपको उसका फंडामेंटल पता होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ चार्ट के बेसिस पर आप कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते और फंडामेंटली स्टॉक स्ट्रांग होगा तभी आप उसके अंदर एंट्री लीजिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी कंपनी का जो डेप्ट है उसके बारे में। कभी भी आपको इन्वेस्टमेंट करनी होगी तो आप कंपनी के ऊपर कोई डेप्ट है या नहीं, इसके ऊपर आपका फोकस ज़रूर होना चाहिए। तो मेन बात होती है डेप्ट। तो कंपनी पर आप देख सकते हैं three thousand two hundred eighty one crore rupees तक का यहाँ पर हमें डेप्ट देखने को मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ देख सकते हैं आप टू डिजिट्स में, यानी कि नेगेटिविटी में हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। देख सकते हैं यहाँ पर minus thirty nine point eighty eight percentage की। प्रॉफिट ग्रोथ वन डिजिट में देखने को मिल रही है one point thirty four percentage की। रिटर्न ऑन इक्विटी देख सकते हैं आप three point zero eight percentage का देखने को मिल रहा है। डिविडेंड यील्ड वाइज स्टॉक देख सकते हैं zero point forty one percentage का देखने को मिल रहा है। जहाँ तक कि अशोक लेलैंड की कंपैरिजन की जाए अदर स्टॉक के मुकाबले तो वो आपको सेकेंड नंबर पर ट्रेड करते हुए देखने को मिलेगा और टाटा मोटर्स नंबर वन पर। तो टाटा मोटर्स के बारे में आपको आगे बात करने भी वाली हूँ। नेक्स्ट लेवल पर इसके प्रमोटर के होल्डिंग यानी कि शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेती हूँ। प्रमोटर की होल्डिंग तो हमने स्टार्टिंग में देख ली, अबव देन फिफ्टी परसेंट है। फॉरेन इन्वेस्टर देख सकते हैं आप यहाँ पर eighteen point zero eight percentage का स्टेक लेते बैठे हुए। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर देख सकते हैं आप sixteen point seventy two percentage का ज़बरदस्त यहाँ पर उनका होल्डिंग देखने को मिल रही है और पब्लिक के पास thirteen point fifty eight percentage का स्टेक है। नेक्स्ट लेवल पर कंपनी जो है वो डिविडेंड रिटर्न्स अच्छे देती है, एंट्री पॉइंट बेस्ट कहा जा रहा है और रिटर्न एफडी से ज़्यादा आपको प्रोवाइड करती है। कंपनी के ऊपर कोई भी रेड फ्लैग हमें देखने को नहीं मिल रहा है। फाइनेंशियली भी बात कर लेते हैं। फाइनेंशियली देखा जाए तो 2019 में स्टॉक का रेवेन्यू और प्रॉफिट ये दोनों की ग्रोथ हमें अच्छी बनती हुई देखने को मिली, लेकिन 2020 में वो नीचे जाते हुए हमें देखने को मिल रही है।
नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगी, भले ही कंपनी का फ़िलहाल की फाइनेंशियल ग्रोथ हमें 2020 की नीचे की ओर जाते हुए देखने मिल रही है, लेकिन कंपनी यहाँ पर लॉस में हमें देखने को नहीं मिल रही है। तो ये एक पॉजिटिव बात है, क्योंकि मार्केट में वर्टेलिटी अप्स एंड डाउन्स आना ये तो लाज़मी है, लेकिन प्रॉफिट यहाँ पर है पर पॉइंट्स के मामलों में हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अदर ईयर्स के मुकाबले काफ़ी कमतरताजनक है, लेकिन लॉस में वो बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी मैं आपको, ये तो हमने सब बात कर ली थी Ashok Leyland stock के बारे में। अब टाटा मोटर्स स्टॉक के बारे में जान लेते हैं। टाटा मोटर्स स्टॉक में मैं बात करना चाहूँगी सबसे पहले इसके चार्ट की। तो आप चार्ट में देख सकते हैं कितनी वर्टैलिटी बनती हुई हमें देखने को मिल रही है, कितने अप्स डाउन्स होते हुए हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और स्टॉक की गर्दन भी आप देख सकते हैं यहाँ नीचे की ओर मुड़ते हुए देखने को मिल रही है। अगर ये गर्दन आपको ऐसी ऐसी वी शेप में आपको देखने को मिलती तो स्टॉक में हमें आगे यानी कि जो इसकी नेक्स्ट ट्रेडिंग होगी वहाँ पर भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। ऐसे यहाँ पर से हम यहाँ पर क्लू निकाल लेते हैं, अंदाज़ा लगा लेते हैं। टाटा मोटर्स में देखा जाए तो हमें तीन से साढ़े तीन परसेंटेज की तेज़ी बनते हुए देखने को मिली और स्टॉक में टेन टू एलेवन पॉइंट्स की यहाँ पर बढ़ोतरी भी होते हुए देखने को मिल रही है। अब स्टॉक की फंडामेंटली भी बात करना चाहूँगी। टाटा मोटर्स भले ही नंबर वन पर हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी इसका रिटर्न ऑन इक्विटी देख सकते हैं आप, नेगेटिव देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल इक्विटी भी नेगेटिव है, सेल्स ग्रोथ भी टू डिजिट्स में है लेकिन नेगेटिव है। प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हैं आप नेगेटिव देखने को मिल रही है। तो इसमें नेगेटिविटी हमें ज़्यादा देखने को मिल रही है, लेकिन टाटा मोटर्स ये ऐसा शेयर है जिसके जो फ्यूचर है वो बहुत ही ब्राइट देखने को मिल रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जो इसने पकड़ अपनी जमाई हुई है वो आपको फ्यूचर में ज़रूर ग्रोथ देते हुए देखने को मिलेगी और 100% टाटा मोटर्स में आपको ग्रोथ होते हुए देखने को मिलेगी। 2025 तक टाटा मोटर्स ये स्टॉक आपको एक मल्टीबैगर रिटर्न देकर ही रहेगा, क्योंकि जब तक स्टॉक जो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड है ये अपना पूरा काम कर चुका होगा और इसकी डिमांड भी ज़्यादा रहेगी, जिसके चलते टाटा मोटर्स अगले कुछ दिनों में आपको बहुत ही उच्चतम लेवल पर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर बता दूं, ये जो स्टॉक है ये एक लार्ज कैप वाला स्टॉक है, इसके ऊपर डेप्ट देख सकते हैं 25,444 करोड़ रुपीस तक का देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर कैश भी देख सकते हैं आप, कैश फ्लो स्टॉक का 3,532 करोड़ रुपीस तक का देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी अच्छा है। प्रमोटर की होल्डिंग्स लेकिन यहाँ पर बिलो देन 50% देखने को मिल रही है। तो ये कुछ फंडामेंटली बातें थी जो आपको पता होना ज़रूरी थी। शेयर होल्डिंग पैटर्न की यहाँ तक की बात की जाए तो पब्लिक के पास 70.1% का स्टेक देखने को मिलता है। पब्लिक के पास तो जान लिया, आप फॉरेन इन्वेस्टर देख सकते हैं 13.17% का स्टेक रखते हैं। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर 11.91% स्टेक के साथ यहाँ पर कायम है। लेकिन डिविडेंड वाइज स्टॉक की बात की जाए तो वो रिटर्न उतने अट्रैक्टिव देता नहीं है। एफडी से भी ज़्यादा रिटर्न अभी तक फिलहाल स्टॉक के हमें देखने को नहीं मिले। एंट्री पॉइंट बेस्ट है और कोई भी स्टॉक पर रेड फ्लैग हमें देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन फाइनेंशियल ट्रेड की आपको बात करना मैं यहाँ पर चाहूँगी, जो कि 2017 से लेकर 2020 तक का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं। स्टॉक के अंदर दो साल से हमें करीब करीब यहाँ पर नेगेटिविटी देखने को मिल रही है, लॉस होते हुए देखने को मिल रहा है। सिर्फ और सिर्फ इसके फ्यूचर के जो प्लान्स है और जो इसका इलेक्ट्रिक व्हीकल के रिलेटेड जो इसके डील्स होते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो भी इसका फ्यूचर इसके अंदर बनते हुए देखने को मिल रहा है, इस वजह से स्टॉक के अंदर आपको अपनी होल्डिंग रखनी चाहिए। अदरवाइज अगर ये डील नहीं हुई होती तो आपको इस स्टॉक के अंदर ज़ीरो प्रॉफिट हुआ होता। तो ये हो गई फाइनेंशियल ट्रेड की बात। अब बात कर लेते हैं M and M limited stock के बारे में, यानी कि महिंद्रा एंड महिंद्रा स्टॉक के बारे में। ये स्टॉक में देख सकते हैं आप फाइव टू सिक्स परसेंटेज की तेज़ी बनती हुई देखने को मिली। स्टॉक का परफॉर्मेंस देख सकते हैं आप फोर्टी थ्री पॉइंट फिफ्टी से स्टॉक बढ़ते हुए हमें देखने को मिला। पॉइंट वाइज देखा जाए तो सबसे ज़्यादा तेज़ी एम एन एम स्टॉक में देखने को मिली आपको। और स्टॉक का परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं, ये जो गर्दन है ये वी शेप में होते हुए हमें देखने को मिल रही है, यानी कि कल भी इसके अंदर हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिलेगी। फंडामेंटली स्टॉक के बारे में बात करना चाहूँगी, प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं पॉजिटिविटी two point ninety three crore रुपये सॉरी परसेंटेज की। सेल्स ग्रोथ देख सकते हैं minus fifteen point sixteen percentage की, लेकिन यहाँ पर आपको डेप्ट देखने को मिलेगा three thousand sixty seven crore rupees तक का, लेकिन मार्केट कैप भी उसी लेवल का है उसका ninety nine thousand one hundred eighty one crore rupees तक का। तो ये डेप्ट रिड्यूस करते हुए भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। लगभग आज जो हमने तीन शेयरों के बारे में आपको बात की, उन तीनों के तीनों शेयर में हमें डेप्ट देखने को मिला। साथ ही साथ अर्निंग पर शेयर की इसकी ग्रोथ देख सकते हैं आप, ये भी आपको नेगेटिविटी देखने को मिल रही है माइनस एटीन पॉइंट थर्टी सिक्स की। प्रमोटर की होल्डिंग देख सकते हैं आप कितनी कम देखने को मिल रही है, सिर्फ नाइनटीन पॉइंट फोर्टी फाइव की यहाँ पर देखने को मिल रही है। और एक बात बता दूं, जितना स्टॉक के ऊपर डेप्ट है उतना तो कैश यहाँ पर कंपनी के पास फिलहाल यहाँ पर देखने को मिल रहा है four thousand two hundred thirty six crore rupees तक का। तो ये डेप्ट उतना मायने नहीं रखता क्योंकि वो कभी भी यहाँ पर वो चुका सकता है। होल्डिंग की बात की जाए तो प्रमोटर के पास होल्डिंग हमने जान ली। फॉरेन इन्वेस्टर देख सकते हैं thirty eight point ninety three percentage का स्टेक है। फॉरेन इन्वेस्टर इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर भी इसके अंदर twenty seven point fifty nine percent से यहाँ पर अपनी पकड़ जमाए हुए हैं और पब्लिक के पास fourteen point zero three percentage का स्टेक देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, एंट्री पॉइंट बेस्ट बताई जा रही है और रिटर्न एफडी से ज़्यादा स्टॉक देता है। सिर्फ डिविडेंड के मामले में थोड़ा कमतरताजनक ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। फाइनेंशियल ट्रेड देख सकते हैं 2017 से लेकर 2020 तक का काफ़ी नेगेटिव भरा देखने को मिल रहा है। 2020 का यहाँ पर हमें प्रॉफिट की ग्रोथ कोई भी कोई भी देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन स्टॉक लॉस में नहीं है, ये पॉजिटिव बात है। रेवेन्यू वाइज भी स्टॉक उतना कुछ नीचे नहीं गया, लेकिन 2019 में इसमें काफ़ी हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिली थी।
तो ये फाइनेंशियल ट्रेड की भी हमने बात कर ली। तो आप समझ चुके होंगे कि ये तीन स्टॉक में से कौन सा स्टॉक बेस्ट है और जो स्टॉक आपको बेस्ट लग रहा है इन तीन स्टॉक में से आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट डालकर ज़रूर बता देना। और इसका अगर आप सेपरेटली वीडियो चाहते हैं या कंपैरिजन कुछ अलग लेवल पर आपको बताना है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना और लाइक्स बटन के सहारे आप बता देना कि आपको कंपैरिजन चाहिए या नहीं चाहिए। So thank you so much.